हम हाउस वाइप की सबसे बड़ी कम्या क्या है पता है अपने उपपर विश्वस ना होना हम अपने आपको एक रेस्टिक्टिड दाइरह में कैद करके रखते हैं और इसी दाइरह से बाहर नहीं निकल पाते हैं एक कम्पलेक्सिटी का सिकार बन जाते हैं हमेशा वार्किंग तक बने रही है इसका सल्यूशन आपको मिल जाएगा हेलो फ्रेंट्स में अमीता आप सब को मेरे चानल लेट्स बीगिन लाइफ अप्टर फिप्टी में स्वागत करते हैं कैसे हैं आप चलिए आज कुछ पॉएंट्स के उपर डिसकसन करते हैं जिसे अपना कर आप जानकरी मिलतर आएगा तो मेरे पहला पॉइंट से एप्रिशेट योर्सेल्फ हम भगवान के एक सुन्दर रचना है मगर हमें हमारा आत्ममुल्य का पता नहीं अपनी जिम्मेदर या निभाते निभाते हम खुद को भूल जाते हैं समाज में अपने आपका पहचान बनाय रखने के लिए पहला कदम है हम अपने आपको कैसे देखते हैं अपने आपके साथ कैसे बरताब करते हैं आप ही अपनी लाइप को चेंज कर सकती हैं कोई और नहीं इसलिए अपने लाइप की जिम्मेदर या खुद ले हमेशा सोचे कि मैं खुबसूरत हूं अपने अंदर हमारा appearance, dressing sense, body language ये सब हमारा social image को describe परता है इसलिए अपने आपको हमेंसा maintain करके रखे अक्सर देखा जाता है कि housewife घर पे night tea या किसी भी ढेला ढेला dress या सारी पैन का रहती है और घर का सारे काम करता है बिख्रावा बाल, बीना make-up के face, सरीर से पसीने का बद्बू और सरीर में बीना प्रेस किया हुआ कपड़ा क्या ये आपको अच्छा लगता है नहीं न, फिर क्यों रहते हैं अब ऐसा सूचिए, जो लोग बाहर काम करने के लिए जाते हैं, वो क्या ऐसे हैं जाते हैं आप house life हो, घर पे काम करती हो, ठीक है मगर एक worker की तरह नहीं, एक manager की तरह काम करो घर ही आपका work field है आप आज ये home manager अपनी घर को अच्छी तरह manage करते हो ये सूच अपने मन में बना लो अपने आपको थोड़ा maintain करो बहुत सारे महिलाएं होते हैं, जो कि घर में तो एसे रहते हैं एसे ही बाहर भी सब्जी लाने, वाक करने या बच्चों के वो स्कूल से लाने के लिए भी चले जाते हैं पर नहीं, आपको अपड़े change करके जाओ घर पे भी थोड़ा make-up लो, नया hair stare करो, थोड़ा सा perfume ड़ो ताकि सरीर से बसीने की बदबुन आए प्रेस किया हुआ, साप सुत्रा और well fitted dress पहनो ताकि stylist लग सको अपनी जो सोच है कि हम तो घर पे रहते हैं, क्या फर्क पड़ता है ये सोच की दाइरे से बाहर निकलो, क्योंकि फर्क पड़ता है ये छोटी-छोटी चीज ही आपकी personality को बढ़ाता है अपने आप पो रिस्पेट करो, maintain करो, और दूसरों के लिए एक idol बनो एक housewife की जो image होता है, सफाई करते हुए, बरतन धोते हुए, कपड़ा साप करते हुए, या आटा गुनते हुए इसी image से बाहर निकलो, अपना एक अलग पहचान बनाय रखो देखोगी कितने positive feel खरोगी, और आपके सारी complexity दूर हो जाएगी तो कैसा लगा मेरे वीडियो, अच्छा लगा तो एक like जरूर करते हैं, अगर आपके मन में कोई queries है, तो comment section में जरूर डालना मिलते हैं भी रखनाय वीडियो के साथ, जय जगनात